आज की साइंस क्लास में हम जानेंगे properties of bases, क्षारक के गुणधर्म। बच्चों, ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्लास है। आज हम क्षारक यानी कि base के बारे में, उसकी Chemical Properties और कॉमन प्रॉपर्टीज़ के बारे में डिस्कस करेंगे। इसलिए सभी बच्चे क्लास के लास्ट तक बने रहें और जो बच्चे पहली बार क्लास अटेंड कर रहे हैं,
चैनल को सब्सक्राइब करें, नई क्लास के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। वीडियो को लाइक करें और साथ ही शेयर भी करें।
बच्चों एक आवश्यक सूचना और दे दूं आपको, आजकल ओमिक्रॉन बहुत तेज़ी से फैल रहा है। मैं लास्ट फाइव डेज से आइसोलेशन में हूँ, तो हो सकता है कि आज आपको मेरी आवाज़ में कुछ वेरिएशंस लगे। आप लोग सभी सुरक्षित रहें, मास्क पहनें और अपने हाथों को सैनिटाइज करते रहें। तो चलिए अब बिना देरी करे हुए स्टार्ट करते हैं आज की क्लास को। तो बच्चों हम आगे देखिए अपनी लैब में, यहाँ पर आपको कुछ ये सामान दिखाई दे रहा होगा। यहाँ देखिए, ये है हमारे पास सोप साबुन, ये है हमारा टूथपेस्ट, ये हैंड वॉश, ये है इनो और ये है एक पाउडर सा जो आपको दिख रहा है, यह है खाने वाला सोडा जिसका यूज़ हम किचन में करते हैं। अब बच्चों ये जितने भी प्रोडक्ट्स आपको यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं, इन सब में एक कॉमन सिमिलरिटी है, वो है कि ये सब के सब जब हम इन्हें छूते हैं तो ये हमें स्लिपरी लगते हैं, ये हमें चिकने लगते हैं। तो पहली विशेषता जो इन सारे प्रोडक्ट्स में होगी वो है कि ये छूने पर हमें स्लिपरी यानी कि चिकने लगेंगे। और अगर हम इनके टेस्ट की बात करें तो बच्चों ये जितने भी प्रोडक्ट्स बने हुए हैं इन सब का टेस्ट हमें लगता है कड़वा। अब आप कहेंगे कि ये जो हमारा टूथपेस्ट है ये तो हमें कड़वा नहीं लगता। बच्चों ऐसा नहीं है, जिससे ये बना हुआ है, जिस पदार्थ की हम बात यहाँ कर रहे हैं, कड़वे और जो छूने पर चिकने होंगे, यानी कि वो base होगा, वो base कड़वा ही होगा। तो हम कहेंगे कि जो क्षारक हैं वो ऐसे पदार्थ हैं जो छूने पर चिकने तथा स्वाद में कड़वे होंगे, बिटर होंगे टेस्ट में। अब बच्चों क्या हम हर बार किसी भी केमिकल को छू करके या फिर टेस्ट करके ही पता लगाएंगे? तो बिल्कुल ऐसा नहीं है, क्योंकि आपने हमारी एक पिछली क्लास देखी होगी जिसमें आपने ये जाना था कि हम कैसे acids और base को टेस्ट करते हैं। Acids और base के इंडिकेटर्स क्या हैं ये आपने हमारी एक पिछली क्लास में देखा होगा। जिन बच्चों ने वो क्लास ज्वाइन नहीं की है उनके लिए लिंक यहाँ इस आई टैब में आ रहा है, आप देखिए यहाँ से जाके आप उस क्लास को ज्वाइन कर सकते हैं। तब आप आसानी से जान पाएंगे कि कैसे आप ये जानें कि कौन सा पदार्थ base है, क्षारक है, और कौन सा पदार्थ एसिड है।
तो यहाँ तक आप समझ चुके होंगे कि base की जो कॉमन प्रॉपर्टीज, जो एक सामान्य सी बात है, वो क्या है। अब ये जो base हैं ये किस किस प्रकार के compounds हो सकते हैं, थोड़ा हम इसके बारे में जान लें। देखिए जो base हैं वो इन मेनली ये तीन प्रकार के हो सकते हैं। देखिए कौन कौन से, या तो वो होंगे धातु के ऑक्साइड, मेटल के ऑक्साइड्स होंगे, या फिर
धातु के हाइड्रोक्साइड्स, मेटल हाइड्रोक्साइड्स, या
वो होंगे धातु के कार्बोनेट्स। अब ये धातु के कार्बोनेट्स क्यों होंगे, इसके बारे में बच्चों भी हम थोड़ी देर बाद डिस्कस करने वाले हैं कि ये क्यों होंगे। अब क्या हो बच्चों, अगर यहाँ जो ये आपको दिख रहे हैं ये प्रोडक्ट्स, इनके हम base को पानी में घोल दें तो क्या होगा, चलिए देखते हैं। देखिए हमारे पास यहाँ एक टेस्ट ट्यूब है और यहाँ पर को हमने एक base लिया हुआ है, हम इसमें पानी मिलाते हैं, देखते हैं क्या होता है। देखिए हमने पानी मिला दिया, अब हम इसे थोड़ा सा हिला लेते हैं, यहाँ पर को हम इसे घोल रहे हैं। देखिए ये हमने घोला तो क्या हुआ, देखिए ये पूर्णतः घुल चुका है, डिसॉल्व हो चुका है इसमें। अब देखते हैं दूसरा जो हमारा ये है, यहाँ पर कोई एक प्रोडक्ट यहाँ रखा है, ये भी एक base है बच्चों, इसे भी हम इसमें मिला के देखते हैं क्या होता है पानी मिला के। यहाँ देखिए हमने इसमें पानी मिलाया तो क्या हुआ यहाँ पर को, आप देखेंगे कि ये डिसॉल्व नहीं हो रहा है। तो हम कह सकते हैं कि यहाँ पर को दो प्रकार के हमें विलयन मिल गए, दो प्रकार के सॉल्यूशंस मिल चुके हैं। एक में तो एक जो पहला base था वो पूर्णतः घुल चुका है, जबकि दूसरे में पूर्णतः नहीं घुला है। तो बच्चों जिसमें ये base, ऐसे base जो पूर्णतः पानी में घुल जाते हैं वो कहलाते हैं Alkali, यानी कि क्षार अगर हिंदी में बात करें, और जो जल में नहीं घुलते हैं वो कहलाते हैं base, क्षारक। तो बच्चों देखिए हम इसको नोट करके भी देख लेते हैं। एक ऐसे क्षारक जो जल में घुलनशील होते हैं क्षार कहलाते हैं, Alkali कहलाते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट बात है बच्चों, इसको याद रखेंगे आप लोग कि Alkali किसे कहते हैं। तो Alkali की जो मुख्य विशेषता, जो इसकी मेन प्रॉपर्टी हो गई Alkali की, वो ये हो गई कि जब हम इसे पानी में घोलते हैं तो ये जो base होते हैं ये पूर्णतः डिसॉल्व हो जाते हैं, ये कंप्लीटली डिसॉल्व हो जाते हैं पानी में घोलने पर, जबकि दूसरी ओर जो base होते हैं वो डिसॉल्व नहीं होते हैं, वो घुलते नहीं हैं। अब ये जो Alkali हैं इनके कुछ एग्जांपल्स देखिए, ये हैं इनके examples, sodium hydroxide, potassium hydroxide, calcium hydroxide, जबकि वहीं base के एग्जांपल्स ये रहे, magnesium oxide, copper oxide, sodium oxides. तो ये कुछ एग्जांपल्स हैं बच्चों base के जो कि वाटर में सॉल्युबल नहीं होंगे, और जबकि ये हैं Alkali जो वाटर में सॉल्युबल होंगे। तो इससे एक बात हमें जो समझ में आती है वो ये है कि जो Alkali हैं यानी कि जो क्षार हैं वो सभी क्षार base होते हैं, होंगे ना। ये देखिए जो Alkali है वो वास्तव में क्या है, base हैं। लेकिन बच्चों जो base हैं वो सभी Alkali नहीं होते। क्यों? क्योंकि अभी भी आपने देखा सभी base पानी में नहीं घुलते हैं।
पानी में जो घुलने वाले base हैं उनको Alkali कहा जाता है। तो याद रहे, ये एक इंपॉर्टेंट लाइन आपके लिए लिख रहे हैं यहाँ पे कि सभी क्षार Alkali क्षारक होते हैं। देखिए जितने भी Alkali हैं वो क्षारक होते हैं, वो base होते हैं, लेकिन सभी क्षारक यानी कि जो base हैं वो Alkali नहीं होते हैं। तो यहाँ तक अब आप समझ चुके होंगे कि base और Alkali में क्या डिफरेंस है। तो बच्चों जब अब बात चली है पानी में घुलने की, अभी भी आपने देखा यहाँ पर को, तो हम base के एक कॉमन प्रॉपर्टी के बारे में समझ लेते हैं। देखिए इस base की कॉमन प्रॉपर्टी को समझने के लिए हम फिर से अरेनियस base के बारे में बात कर रहे हैं। अरेनियस एक साइंटिस्ट थे, एक वैज्ञानिक हैं, जिन्होंने base के बारे में जो अवधारणा दी उसके बारे में हम समझते हैं। देखिए इनके अनुसार अगर हम base का एक सॉल्यूशन बनाते हैं, वाटर में एक सॉल्यूशन बना दें, तो जो base होते हैं वो अपने आयनों में बढ़ जाते हैं, वो आयोनाइज हो जाता है, base आयोनाइज हो जाता है। जैसा कि आपने देखा था एसिड के कॉमन प्रॉपर्टी में, एसिड भी आयोनाइज हो जाते हैं, उसमें भी दो आयंस निकलते हैं, आपको पता है कि पॉजिटिव और नेगेटिव आयंस। ठीक वैसे यहाँ पर भी पॉजिटिव और नेगेटिव आयंस निकलते हैं। अब देखिए इसको थोड़ा डिटेल से समझते हैं हम। ये जो बच्चों base है, इस base में एक है मेटल और दूसरा है ऑक्सीजन और हाइड्रोजन, यानी कि Hydroxide और मेटल। अब जब बच्चों इस मेटल, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन से मिले हुए base को हम पानी में मिलाते हैं तो क्या होता है, देखिए ये जो मेटल है ये ऑक्सीजन और हाइड्रोजन से अलग हो जाता है, ये पॉजिटिव आयन बना के यहाँ से अलग हो जाता है, यानी कि ये अपना जो इलेक्ट्रॉन है, जिसके आउटरमोस्ट सेल में इलेक्ट्रॉन है, वो इसको दे देता है, ऑक्सीजन को दे देता है और यहाँ से अलग हो जाता है, इनके बीच का जो बॉन्ड है वो यहाँ से ब्रेक हो जाता है। तो हम कह सकते हैं कि जब मेटल, ऑक्सीजन और हाइड्रोजन से मिले हुए जो base हैं, जब हम इन्हें पानी में घोलते हैं तो ये जो मेटल है ये पॉजिटिव आयन बनाता है, जबकि बच्चों इसके साथ ही ये जो OH यानी कि जो Hydroxide बना, ये निकलता है नेगेटिव आयन के रूप में। तो ये है अरेनियस base की प्रमुख पहचान। क्षारक की एक प्रमुख पहचान है कि जब उनको जल में घोला जाता है तो उनसे आयन निकलते हैं और जो नेगेटिव आयन होगा, जो ऋणात्मक आयन होगा, वो OH माइनस आयन होगा। जैसा कि आपने एसिड में पढ़ा था, जो पॉजिटिव आयन होगा वो H plus ion होगा। जिन बच्चों ने एसिड की कॉमन प्रॉपर्टी वाली क्लास अटेंड नहीं की थी उनके लिए लिंक यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, तो आप यहाँ से जाके क्लास को अटेंड कर सकते हैं। तो अब आप समझ चुके होंगे कि जब base को वाटर में डिसॉल्व किया जाता है तो वो Hydroxide ion प्रोड्यूस करते हैं।
यहाँ तक क्लियर हो चुका होगा आपके। तो हम बच्चों इसको नोट भी करके देख लेते हैं। जल में घुलने पर जो पदार्थ Hydroxide ion उत्पन्न करते हैं क्षारक कहलाते हैं, base कहलाते हैं। इनके कुछ एग्जाम्पल्स हम समझ लेते हैं। देखिए एक एग्जाम्पल है सोडियम Hydroxide. सोडियम Hydroxide को जब हम पानी में घोलते हैं, जब डिसॉल्व करते हैं वाटर में,
सोडियम आयन और
OH यानी कि Hydroxide ion. दूसरा एग्जाम्पल देखते हैं। देखिए पोटेशियम Hydroxide, इसको भी वाटर में डिसॉल्व किया तो क्या होगा, बिल्कुल आप सही सोच पा रहे हैं, ये बनने वाला है पोटेशियम पॉजिटिव आयन और OH negative ion, hydroxide negative ion. फिर वैसे ही मैग्नीशियम Hydroxide, इसमें भी देखिए मैग्नीशियम का पॉजिटिव आयन और Hydroxide का नेगेटिव आयन। तो बच्चों यहाँ तक आप समझ चुके होंगे कि जितने भी base हैं, जितने भी क्षारक हैं, उनकी जो कॉमन प्रॉपर्टी है वो ये है कि अगर इनको हम पानी में घोलते हैं तो ये हमें OH माइनस आयंस देते हैं। अब बच्चों क्या सभी जो base हैं, सभी जो क्षारक हैं, उनको जब पानी में घोला जाएगा वो क्या समान मात्रा में OH माइनस आयन देंगे या फिर नहीं देंगे? चलिए इसको जानते हैं। इसके लिए हम फिर से चलते हैं अपनी लैब में और हम आ गए अपनी लैब में। बच्चों देखिए यहाँ पर हमारे पास बच्चों दो बीकर हैं और एक हाइपोथेटिकल एग्जाम्पल से समझते हैं। अगर हम इसके अंदर देख पाते ये जो base है, इन दोनों बीकर्स में base है, क्या हो रहा है, तो हमें पता चलता कि ए वाले बीकर में कुछ इस प्रकार से आयंस निकल रहे हैं, जबकि बी वाले में कुछ इस प्रकार से। बच्चों आप अगर देख पा रहे हैं, समझ पा रहे हैं, तो यहाँ देखिए यहाँ पर को जो base है वो कंप्लीटली आयोनाइज हो गया, जिससे Hydroxide ion पूर्णतः निकल रहे हैं, अधिक मात्रा में निकल रहे हैं, बहुत ज़्यादा मात्रा में Hydroxide आयंस निकल रहे हैं। जबकि यहाँ पर को जो base है वो कंप्लीटली आयोनाइज नहीं हुआ है, यहाँ पर को Hydroxide ion की मात्रा कम है। देखिए आप ध्यान से देखिए, यहाँ पर Hydroxide ion की मात्रा ज़्यादा है और यहाँ पर को कम है। तो बच्चों जिसमें Hydroxide ion ज़्यादा है वो कहलाता है Strong base, और जिसमें कम है वो कहलाएगा weak base. तो चलिए इसको हम नोट करके देख लेते हैं। हम कहेंगे कि एक ऐसा क्षारक जो जल में पूर्णतः आयनीकृत हो जाता है, कंप्लीटली आयोनाइज हो जाता है, वो कहलाएगा Strong base, और ये Hydroxide ion भी अधिक उत्पन्न करेगा। तो ये हो गया प्रबल क्षारक। जबकि एक ऐसा क्षारक जो जल में आंशिक रूप से आयनीकृत होगा और Hydroxide ion कम उत्पन्न करेगा, वो क्या कहलाएगा, weak base, दुर्बल क्षारक। तो अब आप ये समझ चुके होंगे कि किसी भी क्षारक की जो प्रबलता है और जो उसकी दुर्बलता है वो उसके Hydroxide ion पर निर्भर करती है। अब जो प्रबल क्षारक है उनके कुछ एग्जाम्पल्स यहाँ पर लिखे हैं, देखिए सोडियम Hydroxide और पोटेशियम Hydroxide. और वैसे ही दुर्बल क्षारक यानी कि weak base के जो कुछ एग्जाम्पल्स हैं वो है मैग्नीशियम Hydroxide और कैल्शियम Hydroxide. अब बच्चों हम समझते हैं कुछ केमिकल प्रॉपर्टी के बारे में base की, रासायनिक गुणधर्मों के बारे में कुछ जानते हैं।
और उसके लिए हम लेते हैं क्षारक और अम्ल की अभिक्रिया, यानी कि base और एसिड की एक रिएक्शन करके देखते हैं। देखिए ये हमारे पास एक base है सोडियम Hydroxide, और जब हमने इसकी एक रिएक्शन करी एक एसिड के साथ, जो कि है सल्फ्यूरिक एसिड।
H two S O four. तो क्या बनेगा, यहाँ ध्यान देंगे आप कि ये जो सोडियम है इस हाइड्रोजन को यहाँ से रिप्लेस कर देगा, इसे डिस्प्लेस कर देगा और यहाँ पर को बन जाने वाला सोडियम सल्फेट, जो कि एक है salt, एक लवण, और इसके साथ निकलेगा जल यानी कि वाटर। ये जो रिएक्शन है बच्चों आपने पिछले वाले सेशन में भी देखी थी, जब हमने acids की प्रॉपर्टी के बारे में जहाँ पढ़ा था, हमने केमिकल प्रॉपर्टी ऑफ acids पढ़े थे, वहाँ पर को आपने ये रिएक्शन देखी थी। तो देखिए बच्चों, हम कह सकते हैं कि जब base एसिड से रिएक्शन करते हैं तो हमें मिलता है salt और वाटर। तो बच्चों इसको हम नोट करके भी देख लेते हैं कि जब क्षारक अम्ल से अभिक्रिया करते हैं तो लवण और जल बनता है, salt और वाटर बनता है। अब बच्चों ये जो रिएक्शन है, ये रिएक्शन वास्तव में पानी के अंदर हो कैसे रही है? देखिए जल के अंदर ये जो आप क्षारक देख रहे हैं, आप जानते हैं कि जब इसको हम वाटर में डिसॉल्व करेंगे, जब पानी में घोलेंगे तो इससे मिल जाने वाला है ओ एच नेगेटिव आयन। और एसिड के बारे में भी आपको पता है कि ये देने वाला है आपको H प्लस आयन। और जब ये दोनों आयंस मिलेंगे तो हमें मिल जाता है वाटर, जिसके कारण ये जो एसिड है और जो base है, इन दोनों का ही प्रभाव उदासीन हो जाता है, ये दोनों ही न्यूट्रल हो जाते हैं, इसलिए इन्हें कहते हैं हम न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। अब मैंने जब ये सेशन स्टार्ट किया था तो आपसे कहा था कि जो मेटल के कार्बोनेट्स हैं वो भी क्षारकीय प्रकृति के होते हैं, वो भी बेसिक नेचर के होते हैं। चलिए अब समझते हैं कि मैंने क्यों कहा था वहां पर को आपसे ऐसा। देखिए, क्योंकि बच्चों जो मेटल के कार्बोनेट्स होते हैं वो भी एसिड को न्यूट्रलाइज कर देते हैं, और ये भी आपने हमारी पिछली क्लासेस में देखा होगा। तो वो acids को न्यूट्रलाइज करने के कारण ही जो मेटल के कार्बोनेट्स होते हैं उनका नेचर भी बेसिक हो जाता है, वो भी बेसिक नेचर के होते हैं। तो बच्चों अब आप बता सकते हैं कि हम इनो का यूज कब करते हैं? बिल्कुल आप में से कुछ बच्चे सही बता रहे हैं कि जब हमारे जो स्टमक में, हमारी जब आमाशय में एसिड की मात्रा बढ़ जाती है तो उसको न्यूट्रलाइज करने के लिए, उसको उदासीन करने के लिए हम लेते हैं इनो। इसका मतलब हुआ कि इनो भी किससे बना है? एक क्षारक से, एक base से। अब एक दूसरी केमिकल प्रॉपर्टी के बारे में जानते हैं base की। तो वह है देखिए, जब base अधात्मिक ऑक्साइड यानी कि नॉन मेटल ऑक्साइड से रिएक्शन करेंगे तो क्या होगा। देखिए जो base हैं वो जब नॉन मेटेलिक ऑक्साइड से रिएक्शन करते हैं तो क्या होता है, समझते हैं। देखिए कैल्शियम Hydroxide एक base है, हम जब इसकी रिएक्शन करवाते हैं एक नॉन मेटल ऑक्साइड यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड, देखिए एक नॉन मेटल ऑक्साइड है ना, कार्बन नॉन मेटल है और इसका एक ऑक्साइड है कार्बन डाइऑक्साइड। जब हम इससे इसके रिएक्शन करवाते हैं बच्चों तो हमें मिल जाता है, देखिए क्या मिलता है, हमें मिलता है एक salt जो कि है यहाँ पर कैल्शियम कार्बोनेट, और हमें मिल जाता है वाटर।
अब आपको ये रिएक्शन देख के कुछ याद आया? अभी अभी हमने एक रिएक्शन पढ़ी थी, न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन, जिसमें आपने देखा था base जब एसिड से रिएक्शन करते हैं तो मिलता है हमें salt और वाटर। ठीक है, ठीक वैसा ही यहाँ पर भी कुछ हो रहा है। तो क्या आप प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि ये जो नॉन मेटल ऑक्साइड्स हैं इनका नेचर क्या होगा, ये जो अधात्विक ऑक्साइड है इनकी प्रकृति क्या होगी? बिल्कुल कुछ बच्चे सही बता पा रहे हैं, इनकी प्रकृति भी अम्लीय होगी। बच्चों कई बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि अधात्विक ऑक्साइड की प्रकृति क्या होती है, तो आप बता सकते हैं कि उनकी प्रकृति भी अम्लीय होती है। क्यों? क्योंकि जो नॉन मेटल ऑक्साइड्स हैं, अधात्विक ऑक्साइड हैं, वो जब क्षारक से अभिक्रिया करते हैं तो वो क्षारक को उदासीन कर देते हैं और हमें मिल जाता है लवण और जल। और ये बिल्कुल वही अभिक्रिया है जो कि अम्ल और क्षारक की होती है, इसलिए अधात्विक ऑक्साइड भी अम्लीय प्रकृति के होते हैं। तो यहाँ तक अब आप समझ चुके होंगे अधात्विक ऑक्साइड्स के बारे में। चलिए एक और केमिकल प्रॉपर्टी के बारे में हम जानते हैं base की। तो देखिए बच्चों, जब हम base जो क्षारक है इसकी अभिक्रिया कराएं धातुओं से, यहाँ ध्यान देने वाली बात यह है कि जो base है वो सभी धातुओं से ही अभिक्रिया नहीं करते। तो यहाँ कुछ ही ऐसे Metals हैं जिनसे base रिएक्शंस कर सकते हैं। अब यहाँ एक एग्जाम्पल के लिए हमने लिया है, देखिए base सोडियम Hydroxide, और इसकी रिएक्शन हम ले रहे हैं जिंक, एक मेटल है जो कि ये सोडियम Hydroxide के साथ अभिक्रिया कर सकते हैं। अब देखिए बच्चों, यहाँ पर को इसको आपने रटना नहीं है, आपको समझना है कि ये जो फॉर्मूला मैं बनाने जा रहा हूँ ये कैसे बन रहा है। देखिए यहाँ पर को ये जो जिंक है बच्चों, ये इस ऑक्सीजन के साथ लग जाने वाला है और यहाँ से हाइड्रोजन डिस्प्लेस हो जाएगा। तो हम कह सकते हैं यहाँ पर को जो बनेगा हमारा प्रोडक्ट वो आ जाएगा सोडियम, जिंक और ऑक्सीजन। लेकिन क्या ये फॉर्मूला सही है? चलिए इसको समझते हैं। सोडियम की जो वैलेंसी इलेक्ट्रॉन है, जो संयोजी, संयोजी इलेक्ट्रॉन है, वो कितना है? वो है प्लस वन। तो हम यहाँ पर नोट करके देख लेते हैं।
हम यहाँ लिख लेंगे बच्चों, यहाँ पर है इसका
जो प्लस वन संयोजी इलेक्ट्रॉन है इसका प्लस वन, संयोजकता इसकी होती है, इसकी जो वैलेंसी होती है वो होती है प्लस वन। जिंक की होती है बच्चों टू प्लस, और ऑक्सीजन के आप जानते हैं ये दो इलेक्ट्रॉन्स को ले सकता है, तो इसकी हो जाएगी टू माइनस। अब देखो बच्चों यहाँ पर को हो क्या रहा है, यहाँ पर को प्लस के कितने इलेक्ट्रॉन्स आ गए, तो टोटल जो वैलेंसी आई है हमारी वो आई है, कितनी आई है प्लस की, देखिए वैलेंसी वो आई है प्लस टू और प्लस यानी कि थ्री, और यहाँ पर को कितनी है माइनस टू। तो ऐसे तो हमारा फॉर्मूला नहीं बनने वाला है, क्योंकि यहाँ पर को जो धनायन है वो तीन बन गए और ऋणायन बन गए यहाँ पर को हमारे दो। तो हम क्या करें, ये जो सोडियम है इसके दो एटम्स ले लेते हैं, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा टू प्लस, तो टू और टू हो जाएगा, ये कितने हो जाएंगे, फोर प्लस हो जाएंगे। और यहाँ पर को जो हम ऑक्सीजन का हमने भी एक एटम लिया, इसे भी हम टू एटम्स ले लें तो कितना हो जाएगा, यहाँ पर भी, यहाँ पर हो जाएंगे फोर माइनस। अब हमारी जो वैलेंसी है वो सेटिस्फाई हो गई है, तो हमारा जो फॉर्मूला होगा बच्चों वो कुछ बन जाने वाला है इस प्रकार का। अब आप समझ चुके होंगे कि ये ऐसा फॉर्मूला क्यों बना, N A two
Z N O two sodium zincate हमें मिलता है,
जो कि है एक लवण, जो कि है एक salt. तो जब एक base जो कि था सोडियम Hydroxide, एक मेटल जो कि है जिंक से रिएक्शन करता है तो हमें एक salt मिलता है सोडियम जिंकेट,
और हमें मिल जाती है हाइड्रोजन गैस।
बच्चों जब धातुएं क्षारक के साथ अभिक्रिया करती हैं, और यहाँ ये ध्यान देने वाली बात है कि सभी धातुएं ऐसा नहीं करती हैं, तो हमें मिलता है salt और हाइड्रोजन गैस। चलिए और एग्जांपल देख लेते हैं हम इसका। हमने लिया सोडियम Hydroxide और इसके साथ हमने एक जो मेटल लिया वो लिया आपकी बार एल्यूमिनियम, और हमें जो फॉर्मूला मिला वो मिला सोडियम एल्यूमिनेट, एक salt मिला और इसके साथ हाइड्रोजन गैस। तो अब आप क्या ये बता सकते हैं कि सोडियम एल्यूमिनेट का जो फॉर्मूला है N A A L O two कैसे बना है? इसको आप करके देखिएगा ये कैसे ये फॉर्मूला हमें मिला है, बिल्कुल इसकी फॉर्मूले की तरह। तो यहाँ पर एक ध्यान देने वाली बात ये है कि ये जो salt है इसमें जो भी ये मेटल है ये ऋण आयन के साथ होगा, ये जो होगा ये नेगेटिव आयन का एक पार्ट होगा। तो हम कह सकते हैं यहाँ पर को सोडियम जो है वो धनायन है, जबकि जेड एन ओ टू जो है ये ऋण आयन है।
और यहाँ पर भी देखिए, यहाँ भी सोडियम जो है वो धनायन है
और ए एल ओ टू जो है ये पूरा का पूरा ऋण आयन है।
तो अब देखते हैं हमने आज क्या सीखा। आज हमने कुछ इन बातों के बारे में जाना, हाइड्रोक्साइड्स के बारे में जाना हमने। हमने ये जाना कि जल में घुलने पर क्षारक Hydroxide ion मुक्त करते हैं, जो base हैं वो Hydroxide ion रिलीज करेंगे। उसके बाद Alkali के बारे में हमने जाना, ऐसे क्षारक जो जल में घुलनशील हैं वो Alkali कहलाते हैं, जो वाटर में सॉल्युबल होते हैं वो Alkali होते हैं, क्षार कहलाते हैं। उसके बाद हमने न्यूट्रलाइजेशन एक रिएक्शन के बारे में जाना, क्षारक जो base हैं वो एसिड से अभिक्रिया करके लवण तथा जल बनाते हैं और इस अभिक्रिया को हम न्यूट्रलाइजेशन अभिक्रिया कहते हैं। और जितने भी base हैं, जैसे कि जो मेटल के कार्बोनेट्स हैं या फिर मेटल के जो ऑक्साइड्स हैं, वो भी base हैं क्योंकि वो भी न्यूट्रलाइज कर देते हैं एसिड को। इसके बाद हमने नॉन मेटल ऑक्साइड्स के बारे में भी कुछ जाना। हमने नॉन मेटल ऑक्साइड्स के बारे में जाना कि जो अधात्विक ऑक्साइड्स हैं वो अम्लीय प्रकृति के होते हैं। और हमने लास्ट में एक चीज़ और जानी Metals के बारे में कि जो सभी धातुएं हैं वो क्षारक से अभिक्रिया करके लवण तथा हाइड्रोजन गैस उत्पन्न नहीं करती हैं। आपने ये देखा था कि कुछ ही धातुएं ऐसी हैं जो क्षारक के साथ अभिक्रिया करके लवण और हाइड्रोजन गैस उत्पन्न करेंगे। और आपने एक बात ये भी जानी थी, जो भी ये धातुएं होंगी ये हमेशा ऋणायन के साथ होंगी, यानी कि ये ऋणायन का भाग होंगी, ये जो पार्ट होंगी ये नेगेटिव आयन का पार्ट होंगी। तो बच्चों आज की क्लास के लिए यहीं तक। आपको क्लासेस कैसी लग रही हैं कमेंट करके बताएं और वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।